अयोध्या में श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के महासचिव चंपत राय ने कहा कि राम जन्मभूमि मंदिर में भगवान श्री रामलला के प्राण प्रतिष्ठा महोत्सव में शामिल होने के लिए प्रधानमंत्री को आमंत्रण पत्र भेजा गया है। आमंत्रण में प्रधानमंत्री से 15 से 24 जनवरी के मध्य का समय मांगा गया है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री के इस कार्यक्रम में शामिल होने से दुनिया में भगवान राम की संस्कृति को बढ़ाने में मदद मिलेगी। प्राण प्रतिष्ठा महोत्सव की तैयारियों को लेकर ट्रस्ट के पदाधिकारी लगातार काम कर रहे हैं। देश विदेश से आने वाले विशिष्ट जनों को बैठाने के लिए 1000 कुर्सियों को अलग लगाने की व्यवस्था की जा रही है। उन्होंने कहा कि खंभों पर जो मूर्तियां उकेरी जा रही हैं उनकी संख्या 6000 तक हो सकती है। मंदिर निर्माण निर्विघ्न रूप से संपन्न हो इसके लिए मंत्रोच्चार के साथ वाल्मीकि रामायण और श्रीमद् भागवत का पारायण चल रहा है। ट्रस्ट के सदस्यों ने राम जन्मभूमि परिसर को जोड़ने वाले मार्ग का स्थलीय निरीक्षण कार्यदायी संस्था के लोगों के साथ किया और समय से काम पूरा करने को लेकर मंत्रणा भी की।
भगवान राम का मंदिर निर्विघ्न बने, इसके लिए यहाँ अनेक प्रकार के अनुष्ठान चल रहे हैं। प्रधानमंत्री जी को एक निवेदन का पत्र हमने भेज दिया है। ये लिखा है कि आप आएंगे तो दुनिया में हिंदुस्तान का कैसे सम्मान बढ़ेगा। अपने व्यस्त कार्यक्रम में से थोड़ा समय निकाल लीजिए।